मनीष कश्यप के नाम पर किया जा रहा फर्जीवाड़ा, बिहार के बेटे को बदनाम करने के लिए विरोधियों ने अपनाई नई चाल। मनीष कश्यप के सच्चे समर्थकों का किया जा रहा गलत इस्तेमाल। सोशल मीडिया पर उठ रही पुलिस द्वारा सख्त कार्रवाई की मांग। मनीष कश्यप के प्रति साथ और समर्थन जताने के लिए उनके चाहने वाले कई तरह का प्रयास करते रहते हैं, लेकिन अफसोस की बात है कि शायद विरोधियों को उनका समर्थन करना रास नहीं आ रहा। इसीलिए अब मनीष कश्यप के नाम को बदनाम करने के लिए एक नई तरकीब निकाल रखी है। सोशल मीडिया पर आए दिन मनीष कश्यप को लेकर कई तरह के पोस्ट सामने आते हैं, जहां उनके हित में उनके चाहने वाले जनता और समर्थक बहुत सी बातें लिखते हैं। लेकिन हाल ही में सोशल मीडिया पर कुछ ऐसे पोस्ट नजर आए हैं जो कि आपत्तिजनक है। आमतौर पर मनीष कश्यप के नाम पर फर्जीवाड़ा चलाया जा रहा है। हाल ही में मिली जानकारी के मुताबिक मनीष कश्यप के नाम से फर्जी Facebook, ट्विटर, इंस्टाग्राम और यूट्यूब अकाउंट बनाकर उसे गलत व्हाट्सएप नंबर और ईमेल आईडी देकर लोगों के साथ फ्रॉड करने की कोशिश की जा रही है और उसके लिए मनीष कश्यप जिम्मेदार नहीं है। इससे जुड़ा हुआ एक पोस्ट सामने आया था जिसमें देखा गया कि उनके तस्वीर में मनीष कश्यप नजर आ रहे हैं और हाथ में एक सफेद कागज जैसा बोर्ड है। हालांकि उस पर लिखे गए शब्द फोटोशॉप द्वारा एडिटेड है। लिखा गया है कि उसके कारण लोग भ्रम में पड़कर मनीष कश्यप का साथ देने के नाम पर इस फर्जीवाड़ा का हिस्सा बनते जा रहे हैं। उस पोस्ट में लिखा हुआ है, मुझे हर जिले से 20 लोगों की आवश्यकता है, घर से काम करें, सिर्फ जिले का नाम व्हाट्सएप करें और नंबर दिया गया है। साथ ही जानकारी के लिए बताते चले, जब से सोशल मीडिया पर विशेषकर Facebook, YouTube, Twitter, Instagram account पर फर्जी आईडी बनाकर या फिर फर्जी पोस्ट करके ये मामला तुल पकड़ रहा है, उसके बाद उनके सच्चे समर्थकों और शुभचिंतकों ने पुलिस से सख्त कार्रवाई की इस पर मांग की है, क्योंकि हो सकता है मनीष कश्यप के नाम पर इस तरह से आगे चलकर कोई समस्या न खड़ा हो या फिर कोई बड़ा षड्यंत्र न हो। खैर, दूसरी तरफ मनीष कश्यप के पास ऐसे ही सच्चे और ईमानदार समर्थक भी हैं, जिन्होंने हमेशा से मनीष कश्यप के नाम को खराब होने से बचाया और उनके नहीं होने के बावजूद उनके लिए अपना प्यार, अपना भरोसा हमेशा जिंदा रखा है। इससे पहले भी आखिरी बार मनीष कश्यप के ट्विटर हैंडल पर एक पोस्ट को लेकर कुछ परेशानी आई थी। उसके बाद पुलिस ने कार्रवाई करने की जगह उस ट्विटर आईडी को ही सस्पेंड कर दिया गया। दोबारा से ऐसी कोई दिक्कत सामने ना आए, उसी को लेकर ये जागरूकता बेहद जरूरी है। साथ ही बताते चले कि इन दिनों इस तरह से सोशल मीडिया पर कई तरह के फ्रॉड हो रहे हैं, जहां बड़े हस्तियों का नाम इस्तेमाल करके और फर्जीवाड़ा किया जा रहा है, जहां उनके नाम से फेक आईडी या फेक पोस्ट करके और भ्रम फैलाया जा रहा है। हालांकि भ्रामक स्थितियों से बचने के लिए इस पर कार्रवाई की मांग की गई है। ऐसा करने वाले व्यक्ति जिम्मेदार व्यक्ति कोई एक नहीं है जिनकी पहचान बताई जा सके, बल्कि ये एक समूह भी हो सकता है। कहीं न कहीं विरोधियों ने एक नए षड्यंत्र को बुना है ताकि मनीष कश्यप के समर्थकों को और मनीष कश्यप को उलझा कर फंसाया जा सके, लेकिन पूरी तरह से इसकी पुष्टि नहीं हो पाई है। इसके ऐसा करने के पीछे क्या मंशा है या फिर क्या मकसद है।